मैं तो दक्षिण में बैठा हूँ सर, ये मैं केपीसीसी को बता सकता था। ये किसके डायरेक्शन के ऊपर हुआ है ये मेरे को मालूम होना चाहिए। रोज का रोज वो टीवी देखने वाले, रोज का रोज उनके चालने वाले, उनके चमचे इधर बैठने वाले, उनको मालूम नहीं होता है।
तो आप ये एक तरह से सीधा इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि रमेश सतीश जारकीहोली ने अपने कार्यकर्ता ने कार्याध्यक्ष बता रहे ना आप तो कार्य
मैं नहीं इल्जाम नहीं, कौन है जी वो सेक्रेटरी, एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी होने वाला ये जो जो भी बैठा है कांग्रेस ऑफिस में, कौन है वो? इन्हों इन्होंने इसको कौन अधिकार दिया कि कांग्रेस के वर्करों को बोलता है कि रमेश कुडची का जहां भी फंक्शन हो तो कांग्रेस वर्कर नहीं जाना बोल के।
आपका कहना
ये ये कांग्रेस, ये मैं पूछता हूं कार्याध्यक्ष को, ये बोलने लगा है उसने आपने। उन्हें कितने भी कोई भी दादा हो तो हम संभाजी पाटिल को नहीं सुने तो इसको क्या सुनने वाले। हम जो है हमारा है, मैं किसी को डरने वाला नहीं है सर। कोई भी एक, एक, ए, तीन पार्टी सेक्रेटरी को लेके हम वो, वो ऐसा नहीं करने वाले।
एक
हर, हर अठारह क्षेत्र में दखल दे रहे हैं। आज राजू को मिलने दो या सेठ को मिलने दो, उनके खिलाफ एम I am आ रहा है मुसलमान का, उनके अगेंस्ट बैठने वाला अजीम पटवेगर, उनके अगेंस्ट बैठने वाला सिद्दीकी, उनके अगेंस्ट बैठने वाला नावल गट्टी, इन्हों कांग्रेस को मिटाने वाले का प्रोग्राम बना रहे हैं, यानी नहीं तो अपना फैमिली को बढ़ावा देने के लिए काम कर रहे हैं। That's all.
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम। आज हमारे साथ ख़ास मेहमान रमेश कुडची साहब, जो साबिक एमएलए भी रह चुके हैं, कारपोरेशन का काफ़ी तजर्बा है, ज़मीन से उठकर एक कायद बनने तक का उन्होंने सफ़र किया हुआ है, लिहाजा बेबाकी से वो सवाल जवाब करने में भी माहिर हैं। आज हमारे साथ मौजूद। ये जो 2023 का इलेक्शन अब बिल्कुल एक महीने के करीब है, आपका क्या रोल है सर?
मैं तो दक्षिण में बैठा हूँ सर। दक्षिण में टिकट देना न देना ये ऊपर वाले के हाथ में या हाई कमांड के हाथ में, लेकिन इनका मनीषा, इनका इरादा देखने के बाद जिस तरह से साउथ में किसके कहने के ऊपर ब्लॉक अध्यक्ष ने जो मीटिंग बुलाकर चार लोगों को जो मीटिंग ले रहा है, ये मैं केपीसीसी को बता सकता था। अभी भी बताने का टाइम आया है, कल ही आ रहे हैं। ये किसके डायरेक्शन के ऊपर हुआ है ये मेरे को मालूम होना चाहिए। ये जो राज्य के पदाधिकारी होने वाले सभी लोग इसके बारे में सोचना चाहिए।
सर सीधी बात अगर कही जाए तो देखिए, केपी केपीसीसी वर्किंग प्रेसिडेंट तो सतीश जारकीहोली है और आप उनके करीब भी रह चुके हैं, इससे पहले रमेश जारकीहोली के भी आप करीब रह चुके हैं, तो आपको नहीं लगता कि कहीं तो भी ये दखल होगा?
दखल उनको मालूम नहीं है। रोज का रोज वो टीवी देखने वाले, रोज का रोज उनके चालने वाले, उनके चमचे इधर बैठने वाले, उनको मालूम नहीं होता है।
हाँ।
इन्हों कैसा लेने दिए, मैं वही पूछता हूँ अभी।
जी। हम्म
इन्हों लेने देने वाले तो इनका हाथ भी हो सकता है ना, पता नहीं, लेकिन हम उनको आज भी हमारा लीडर मानते हैं, भले ही मेरे जूनियर होंगे, इन्हें 2008 के बाद आने आए होंगे, लेकिन आज कार्याध्यक्ष हैं, लेकिन हम इनको मानते हैं, लेकिन इनको इनको पता है बिना कौन है जी वो सेक्रेटरी, एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी होने वाला, ये जो जो भी बैठा है कांग्रेस ऑफिस में, कौन है वो?
हम्म जी जी हाँ। जी। तो आपका कहना?
इन्हों इन्होंने इसको कौन अधिकार दिया कि कांग्रेस के वर्करों को बोलता है कि रमेश कुडची का जहां भी फंक्शन हो तो कांग्रेस वर्कर नहीं जाना बोल के। ये ये कांग्रेस, ये ये मैं पूछता हूं कार्याध्यक्ष को, ये बोलने लगा है उसने आपने।
हाँ तो आप ये तो एक तरह से सीधा इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि रमेश सतीश जारकीहोली ने अपने कार्यकर्ता ने कार्याध्यक्ष बता रहे ना आप, तो कार्याध्यक्ष सतीश जारकीहोली।
मैं नहीं इल्जाम नहीं साहब, रोज ये ये ये, ये डिजिटल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, रोज एक एक अब भी बात करो तो एक मिनट में उनको जाके मिलता है, तो फिर उनको मालूम नहीं हुआ, तो फिर उन्होंने चुप बैठे हैं, तो उनका मेरा उनका सम्मति है, ऐसा मेरे को लगता है।
हम्म तो इसका मतलब
तो ऐसा रहने वाले, मैं किसी को डरने वाला नहीं है सब।
बिल्कुल सही है।
हम हम किसी का खाए नहीं और पिए नहीं, हम जो है हमारा है, हमारा वजूद कायम रहेगा, हमारा जो प्रेस्टीज, जिस दिन मेरे प्रेस्टीज को आए तो ऐसा वो कोई भी एक, एक, एक तीन पार्टी सेक्रेटरी को लेके हम वो, वो ऐसा नहीं करने वाले। उन्हें कितने भी कोई भी दादा हो तो हम संभाजी पाटिल को नहीं सुने तो इसको क्या सुनने वाले। और ये भी उन्होंने आज आपके जरिए से मैं बताना चाहता हूँ, जिस दिन तुम मेरे खिलाफ जो कर रहे हैं इसका हिसाब आपको देना पड़ता है, मैं आज ही बोलता हूँ।
<laughs> सर जो जिस तरह से कांग्रेस के लीडर आपके खिलाफ जिस तरह से काम करें, तो आने वाले दिनों में कांग्रेस का क्या वजूद होगा सर? क्योंकि पिछली मर्तबा भी एक नुकसान हमने देख चुका है।
मैं वही तो वही तो मैं लास्ट बोलता हूँ, मैं वही तो बोलता हूँ, इतना सारा झंझट करने के वजह से चार लक्ष्मी हेब्बालकर को सीट दे दो, चार सेठ लोगों को दे दो, दस जारकिहोली को दे दो, खत्म ही हुआ ना।
जी। हाँ हाँ
अठारह सीट इधर ही खत्म होते हैं, हमारे की क्या जरूरत है आपको?
हाँ।
नहीं, बिल्कुल आपने ये एक अच्छा सजेशन दिया है।
बहुत अच्छा, अच्छा नहीं, उनको सूट होने जैसा सजेशन दिया हूँ।
तो इसके बावजूद भी यहाँ पर एक दूसरे के क्षेत्र में दखल देने का भी देखा जाता है सर, इस पर क्या कहेंगे सर? आपकी राय क्यों नहीं मानते?
कौन से कहाँ पर दखल देना है?
नहीं, एक
हर हर अठारह क्षेत्र में दखल दे रहे हैं, ये भी सोचो।
है हाँ, वही बता रहा हूँ मैं।
अठारह बेलगाम सिटी में मैं वही पूछता हूँ, आज राजू को मिलने दो या सेठ को मिलने दो, उनके खिलाफ एम I am आ रहा है मुसलमान का, उनके अगेंस्ट बैठने वाला अजीम पटवेगर, उनके अगेंस्ट बैठने वाला सिद्दीकी, उनके अगेंस्ट बैठने वाला नावल गट्टी, तो ये कांग्रेस आने वाला।
हाँ, लेकिन ये तो नहीं, वही बता रहा हूँ, जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं सब।
लेकिन मैं ये भी बोलता हूँ, ये सुधारने के लिए अभी भी टाइम है, हम ये सीट भी ला सकते हैं, दक्षिण का भी ला सकते हैं।
नहीं, आप दक्षिण में काफ़ी अरसे से काम कर रहे थे, आपने प्रोटेस्ट भी किया है, ब्रिज के ऊपर भी देखा था मैं, तो कई बार गए। तो अब आपके प्रोग्राम्स का बाइकआउट करने का कांग्रेस के जो कार्यकर्ताओं को आदेश दिया गया है, जैसा आप करें, तो ये क्या?
कांग्रेस को आदेश देने वाला वो सेक्रेटरी है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी।
तो सेक्रेटरी किसी के इशारे पर कर रहा होगा?
तो वही तो पूछ रहा हूं मैं कार्याध्यक्ष को, कौन दिए ये डायरेक्शन?
हाँ हाँ,
उन्हें खुद कर रहा तो तुम अभी तक क्यों नहीं, ये खामोश क्यों है?
खामोश क्यों है?
उन्हें खुद कर रहा है तो खामोश क्यों है? और मैं आके तुम्हारे को मिलना क्या वजूद रहा मेरा? आके मिल के क्या फायदा है? तुम्हें ही डायरेक्शन दे रहे हैं, ऐसा लगता है ना मेरे को। मैं देखिए साहब, आप घुमा फिरा के पूछे तो भी मेरा जवाब यही रहेगा।
सीधा रहे।
लेकिन जिस तरह से जो चल रहा है, इन्हों कांग्रेस को मिटाने वाले का प्रोग्राम बना रहे हैं, यानी नहीं तो अपना फैमिली को बढ़ावा देने के लिए काम कर रहे हैं, दैट्स ऑल.
जिस तरह से कांग्रेस कम बैक कर सकती है ऐसा कहा जाता है, इससे पहले भी हमने देखा है कि कांग्रेस ही के लोग कांग्रेस को तोड़कर उस तरफ चले गए, ऑपरेशन कमल हुआ सर। तो जिस तरह से यहाँ वहाँ होते हुए नज़र आता है, क्या आगे चल के कांग्रेस के फिर लोग उस तरफ जा पाएंगे? क्या कांग्रेस की सरकार यहाँ बन पाएगी? क्योंकि आप एक बड़े सीनियर लीडर रह चुके हैं सर, आपके भी काम में कई सारे रुकावटें आ रहे हैं, आप इस पर क्या कहें?
देखिए, कांग्रेस जी-, जीतने के लिए बहुत देर नहीं लगता।
हाँ,
2014 से आज तक यही मोदी जी ने बहुत सारे वादे किए, बहुत सारे आश्वासन दिए, बहुत कुछ बोला उन्होंने।
जी, हम्म, हम्म,
एक तो अमल में आया, एक तो अमल में आया।
हाँ,
आज जो हमारे हिंदू भाई हो या मुसलमान भाई हो और अनकास्ट के लोग हो, ये सोचना चाहिए थे। एक अमल में नहीं है 2014 से आज तक आगे जाके क्या करेगा? ये महंगाई के ऊपर उसको बोलने के लिए ताकत नहीं है। तो मैं एक मिसाल के तौर पर, मेरे पास वीडियो भी है, चाहिए तो मेरा प्रूफ है मेरे पास। मनमोहन सिंह ने 310 से 350 सिलेंडर किए थे। उस टाइम पे उस उस टाइम पे स्मृति ईरानी और ये ये हमारा पंत प्रधान मोदी जी ने उसका वीडियो है। आप आगे वोटिंग के जाने के पहले सिलेंडर को नमस्कार करके आप वोटिंग करो बोल के बोले थे। आज मैं पूछ रहा हूँ, 350 से हज़ार के ऊपर गया, तुम्हारे को बस तो सिलेंडर नको, तुम्हारे को ही नमस्कार करके हम वोटिंग जाने वाले हैं इसके बाद।
<laughs> सर सर जिस तरह से अभी कारपोरेशन का बजट को लेकर एक बात कही जा रही है कि जिसे इख्तियार दिया गया है, जिसके ज़ेर मातहत रहना चाहिए, लेकिन अब कोई और ही चला रहा है, इस तरह के जो मामला पेश आ रहे हैं उस पर आपने बारहा आवाज़ उठाई है, आप इस पर और एक बार क्या कहना?
बस वही कहना चाहता हूँ कि परसों के जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मैं किया, जो भी कुछ किया, जो भी कुछ कहा, और मैं आज भी उस स्टेटमेंट पे फर्म हूँ। कॉरपोरेशन एक्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स, ये सब देखने के बाद मेरे को ताजुब लग रहा है कि गवर्नमेंट के के एस ऑफिसर्स, चलो छोड़ दीजिए मेयर, चलो छोड़ दीजिए कारपोरेटर, आईएएस ऑफिसर, के एस आईएएस ऑफिसर रहने वाले ये लोग, इन्हों क्या जो काम करते हैं कायदे के ऊपर ही करते हैं ना, तो फिर ये कायदा छोड़ के क्यों कर रहे हैं? मैं बजट, मैं सीधा साधा शब्दों में कहा, बजट जो कमिश्नर प्रिपेयर करना, स्थायी समिति चेयरमैन उसको कर काउंसिल में लाना, सेक्शन 66 टू 72 तक कॉरपोरेशन एक्ट 1976 का इस तहत नीचे आने वाला हर कोई सेक्शन ये स्थायी समिति चेयरमैन को मिलना चाहिए। मेयर ऐसा कौन सा ऐसा प्रोविजन निकाले या कॉरपोरेशन कमिश्नर ऐसा कौन सा प्रोविजन निकाले या दोनों एमएलए जो भारतीय जनता पार्टी के हैं, क्योंकि एक भारतीय जनता पार्टी का एमएलए ये भी कहा कि हमारा संविधान के तहत ही हम बजट बन रहे।
हम्म, तो ये कौन सा सभी
ये कौन सा संविधान इनका है ये तो बताने दो। एक्ट अलग है, जो हमारे जो संविधान कॉन्स्टिट्यूशन 73 74th अमेंडमेंट जो भी कुछ हुआ है वो अलग है क्या इनका संविधान अलग है? इनका संविधान अलग रहा तो फिर हमारा संविधान ये हम पढ़े सो हम दीवाने हो गए। इनका संविधान रहा तो कौन सा संविधान है वो तो कब बताना चाहिए।
नहीं, आप तो आवाज़ उठा रहे हैं सर, आप आवाज़ उठा रहे हैं बारहा, लेकिन कांग्रेस के भी तो एमएलए हैं, वो भी खामोश हैं। जो कांग्रेस के कारपोरेटर जीत कर आए हैं वो भी कुछ आवाज़ उठाने के लिए, क्या विपक्ष भी ख़त्म हो चुका है? क्या कहना चाहिए?
देखिए, अंदर बैठने वालों को वो मालूम पड़ना चाहिए। अंदर बैठने वालों को कांग्रेस हो या विरोध पक्ष का एम हो या अन्य कोई इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हो, इनको मालूम होना चाहिए इनका क्या, इनका जब विरोध पक्ष में बैठते हैं इनो इनका काम क्या है? जो रूलिंग पार्टी जो गलती करता है उसको सुधार के कारपोरेशन चलाना रहता है, लेकिन इन्हों वो नहीं काम करे तो विरोध पक्ष में क्यों बैठ रहे हैं?
नहीं, ये सेवेंटी टू सेवेंटी टू तक का जो एक्ट है कॉरपोरेशन है, क्या ये इनको मालूम है नहीं है? क्या लगता है आपको सर?
मालूम होगा ना सब, तीन तीन बार चुन के आए तो लोग हैं। अजीम पटवेगर है, वो बाबा जान है और वो मुजम्मिल डोनी है, ये सभी तीन तीन बार आने के बाद भी इन्हों एक्ट पढ़े क्या उन्होंने जो बोलते हैं वही इस पे काम कर।
सर ये तो आपको क्या लगता है कि ये कारपोरेटर भी किसी एमएलए के या किसी लीडर के ज़ेर मातहत काम कर रहे हैं, कि किसी से डायरेक्शन लेके, क्योंकि ये अपनी ज़बान बोलते हैं नहीं बोलते, आपको क्या लगता है?
देखिए, इनो जो भी अपोजिशन में रहने वाला, जो भी अपोजिशन लीडर रहता है या अपोजिशन रहने वाले हर कारपोरेटर ये देखना चाहिए कि एजेंडा देखने के बाद इसके ऊपर जो रूलिंग पार्टी क्या गलती कर रहा है उसको सुधारना कैसा। इन्हों पढ़ के आए नहीं तो ये ये पढ़ के आए नहीं तो हम क्या कर सकते हैं? ये सिर्फ वो करो ये करो इसमें ही गए तो दिन नहीं होता, ऐसा नहीं है। देखिए, इतना बड़ा मसला है ये बजट का, शायद ही आप जानते हैं न मालूम नहीं है, लेकिन कमिश्नर को कई पावर्स हैं, कितना लाख तक एस्टिमेट पास करना, वर्क्स कमेटी का है, हेल्थ कमेटी का है, ये सोशल जस्टिस का है, टैक्सेशन फाइनेंस का है, ये सब कुछ रहने के बाद इन सभी बिसर को मैं एक पूछता हूँ, विरोध पक्ष वाले आज हमारा पार्टी के रहने दो या एम के रहने, अभी तक यूनो क्यों नहीं पहुँच रहे, स्थायी समिति इलेक्शन क्यों नहीं हो रहे? ये पूछना इनका धर्म था, नहीं हो रहे।
बहुत बहुत शुक्रिया।